Drama serial Betiyaan के एपिसोड नंबर सेवन में हम देखते हैं कि दानिश की माँ Laiq Ahmad को काफ़ी बातें सुनाती है कि आपने फ़िज़ा की शादी जानकर दानिश से करवा दी, जबकि मेरा बेटा दानिश उसको रिजेक्ट कर चुका था। साथ ही साथ उनको ये भी कह देती है कि आज तक मेरे बेटे ने आपकी बेटी को कबूल नहीं किया और ना ही वो उसको आगे कबूल करेगा, लिहाजा आपको फ़िज़ा को हमारे घर भेजने की कोई ज़रूरत नहीं है। बेचारा मजबूर बाप रोने लग जाता है कि मेरी बेटी को कितना कुछ सहना पड़ रहा है। फ़िज़ा के मामू से तो रहा नहीं जाता, तो वो दानिश की माँ को अच्छी खासी बातें सुनाने लग जाता है कि हम तो फ़िज़ा की शादी आपके बेटे से नहीं करना चाहते थे, बल्कि हमें तो ये सब करने के लिए अकरम साहब ने ही मजबूर किया था और आप फ़िज़ा के साथ ऐसा कुछ भी नहीं कर सकती। बेटियों के बाप तो होते ही मजबूर हैं। वो फ़िज़ा के लिए फ़िज़ा की सास के आगे हाथ जोड़कर माफ़ी मांग लेता है और उनको कहता है, जो भी इसके मामू ने आपसे कहा मैं उसकी माज़रत चाहता हूँ, आप किसी किस्म की भी बुराई अपने दिल में मत रखना। इंसान के नसीब में जो दुख लिखे होते हैं वो तो उसको सहने ही पड़ते हैं। दूसरी तरफ आयज़ा को मालूम होता है कि उसकी बहन फ़िज़ा को आज तक दानिश ने कबूल नहीं किया और ना ही वो उसको कभी भी बीवी का मुकाम देगा। ये सुनकर उसको अपनी बहन के लिए काफ़ी बुरा लगता है कि उसकी वजह से ये सब हो गया। अब हम देखते हैं कि दानिश को उसकी माँ बताती है कि मैंने तो उनको अच्छी खासी बातें सुनाई हैं कि हम आपकी बेटी को कबूल नहीं करेंगे, लेकिन तुम जानते हो कि वो मिडिल क्लास लोग हैं, वो इतनी जल्दी इस शादी को ख़त्म नहीं करेंगे। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि अगर उन्होंने तुम्हारे बाबा से ये बात कर दी तो वो तो हम लोगों पर काफ़ी गुस्सा करेंगे। अभी इनके दरमियान ये बातें हो ही रही होती हैं कि अकरम साहब भी वहाँ पहुँच जाते हैं और उनको अच्छी खासी बातें सुनाते हैं कि अब फ़िज़ा जो है वो इस घर की बहू है और दानिश तुम्हारी बीवी है, लिहाजा तुम उसके बारे में अपने दिल में अच्छे जज्बात ही रखो और उसे छोड़ने के बारे में तुम सोचना भी ना। दानिश को तो ऐसे लगता है कि उसका बाप उसको आज भी बच्चों की तरह ट्रीट करता है, लेकिन उसको सोचना चाहिए कि एक लड़की अपना घर बार सब कुछ छोड़कर उसकी खातिर यहाँ पर आ गई है, जबकि उसकी तो इस सारे मामले में कोई गलती भी नहीं थी। वो उसको उसकी ऐसी सज़ा क्यों दे रहा है जो उसने की ही नहीं। यहाँ पर आयज़ा को काफ़ी गिल्टी फील होता है कि उसकी वजह से उसकी बहन की सारी ज़िंदगी ख़राब हो गई। जोड़े तो आसमानों पर बनते हैं और नसीब को कोई बदल नहीं सकता। अकरम साहब आते हैं Laiq Ahmad के पास और उनको आके समझाते हैं कि फ़िज़ा हमारे घर हमेशा खुश रहेगी, मैं उसके साथ कभी भी कुछ गलत नहीं होने दूंगा।
एक मजबूर बाप भी आगे से बोल पड़ता है कि एक लड़की को उसका शौहर ही कबूल ना करे तो वो खुश कैसे रह सकती है। अकरम साहब फिर भी उसको समझाते हैं कि आप परेशान मत हो, दानिश इसको खुद लेने आएगा। फ़िज़ा अपनी बहन आयज़ा को देखने मामू के घर जाती है। अब जाहिर सी बात है कि एक इंसान से गलती हो गई है तो हम बड़ों का यही काम होता है कि उनको माफ़ कर दे, और वो भी उन छोटों को जिनको अपनी गलती का एहसास हो। यहाँ पर आयज़ा रोने लग जाती है और फ़िज़ा से माफ़ियाँ मांगने लग जाती है कि मेरी वजह से तुम्हारी ज़िंदगी ख़राब हो गई, और उसको कहती है कि मेरा दिल करता है कि मैं जहर खा के मर जाऊं, फ़िज़ा तुम मुझे मारो, बहुत ज़्यादा मारो, क्योंकि मेरी वजह से तुम्हारी ज़िंदगी ख़राब हो गई। फ़िज़ा उसे कहती है कि नसीब के लिखे को कोई बदल नहीं सकता, ये सब कुछ तो मेरे नसीब में लिखा था, मैं तुम्हें क्या कहूँ। आयज़ा उसे बताती है कि मैं उस दिन शादी छोड़कर नहीं भागी थी, बस मुझे ये पता चला था कि साद ने जहर खा लिया तो मुझसे रहा नहीं गया, इसलिए मैं सिर्फ़ और सिर्फ उसे देखने गई थी, लेकिन उसने तो मुझसे झूठ बोला था। घर आती है फ़िज़ा तो उसे मालूम होता है कि आज दानिश आ रहा है उसे लेने के लिए। अब ये बेचारी फ़िज़ा बहुत ही अच्छे तरीके से तैयार होती है, काफ़ी खुशी के साथ श्रृंगार करती है। फ़िज़ा तो काफ़ी प्यारी लग रही है, लेकिन अभी वो तैयार होकर बाहर निकलती है कि हानिया से अचानक उसके कपड़े ख़राब हो जाते हैं। जब इंसान का वक्त बुरा जा रहा हो तो उसके साथ सब कुछ बुरा ही हो रहा होता है। खैर वो उसको कुछ नहीं कहती और अपने कपड़ों को चेंज कर लेती है और दूसरा ड्रेस पहन लेती है। यहाँ पर तो फ़िज़ा और उसके घर वाले खाना वगैरह रेडी करके दानिश का इंतज़ार कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि बाप दानिश को कहता है कि तुम फ़िज़ा को लेने जाओ, तो वो तो साफ मना कर देता है कि मैं उस लड़की को किसी सूरत भी यहाँ बर्दाश्त नहीं करूँगा। बाप तो दानिश को काफ़ी धमकियाँ वगैरह देता है कि अगर तुम फ़िज़ा को यहाँ ना लेकर आए तो तुम्हारी भी इस घर में कोई जगह नहीं है। इसके बाद हम देखते हैं कि दानिश क्या करेगा। मुझे तो नहीं लगता कि दानिश फ़िज़ा को लेके आएगा, तो बाप को और माँ को ही फ़िज़ा को लेने जाना होगा। बहुत जल्द मिलते हैं इसकी न्यू एपिसोड का रिव्यू लेकर, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।